नमस्ते, kitchenkkings channel में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में गुड़ और पीनट की चिक्की बनाना सीखेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पर पैन में दो चम्मच घी और उसके बाद मैंने यहाँ पर गुड़ को ऐड किया है। आप गुड़ को चलाते रहें बार-बार और जो फ्लेम है वो आप कम रखें, नहीं तो जो गुड़ है वो हमारा ज़्यादा पक जाएगा और अच्छे से हमारी चिक्की नहीं बनेगी। उसके बाद मैंने यहाँ पर चीनी ऐड करी है। चीनी मैंने इसलिए ऐड करी है क्योंकि ये हमारी चिक्की को एक बहुत ही अच्छा ब्राउन कलर और क्रंचीनेस देती है। जो हम मार्केट से चिक्की लाते हैं वो बहुत ही क्रंची होती है, वो इसीलिए ही क्रंची होती है क्योंकि उसमें चीनी ऐड करते हैं। ये देखिए, आप गुड़ को बार-बार चलाते ज़रूर रहें। अगर आप गुड़ की चिक्की बहुत ही जल्दी बनाना चाहते हैं तो आप गुड़ को कद्दूकस से किसकर भी इसमें डाल सकते हैं, वो बहुत ही जल्दी पक जाता है। जब तक गुड़ पक रहा है आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये देखिए, गुड़ हमारा 80 टू 90% पिघल चुका है। जैसे ही गुड़ में बॉईल आने लगे तो उसके बाद आप इसकी कंसिस्टेंसी को एक कटोरी पानी के बाउल में डालकर थोड़ा सा देखिएगा। अगर वो नीचे जम जाए तो आपका गुड़ रेडी है आपके ड्राई फ्रूट्स यानी कि पीनट्स और सौंफ को ऐड करने के लिए। मैंने यहाँ पर पीनट और सौंफ को ऐड कर दिया है। फ्लेम को आप लो रखें और इसको धीरे-धीरे आपस में मिला दें। अच्छे से मिलाने के बाद हम इसे दो से तीन मिनट और पकाएंगे। ये देखिए, एकदम अच्छे से आपस में मिल चुका है। अब हम इसे थोड़ा सा और पकाएंगे। उसके बाद हम इसे सेट करने के लिए रख देंगे। सेट करने के लिए आप कोई भी प्लेट का यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर थाली ली है, उसमें मैंने पहले से ही घी लगा दिया है। आप इस चिक्की को कोई भी शेप में बना सकते हैं। डालने के बाद अब मैं इसे अच्छे से इसमें सेट कर दूंगी। ये देखिए, आप धीरे-धीरे ऐसे दबाकर इसे सेट कीजिए। ज़्यादा ठंडा आप इसे मत कीजिएगा, नहीं तो ये सेट नहीं होगी। सेट करने के बाद आप इसे 10 से 15 मिनट कम से कम आप इसे ऐसे ही छोड़ दें। उसके बाद आप इसे किसी भी शेप में आप इसे काटिए और enjoy कीजिए अपनी family के साथ। ये देखिए कितनी अच्छी और सुंदर चिक्की बनकर रेडी हुई है। आप खाएंगे तो आपको बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।